नमस्ते, हर हर महादेव। मैं सुस्मिता और आप देख रहे हैं Susmita's hobby zone. तो आज हम बात करने वाले हैं marigold को कटिंग से कैसे ग्रो करते हैं। marigold को कटिंग से ग्रो करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। अगर हम इन बातों का ध्यान रखते हैं तो हम marigold के कटिंग को आसानी से लगा सकते हैं और सर्दियों में इससे भरपूर फ्लावरिंग ले सकते हैं। marigold के कटिंग को लगाने का सबसे अच्छा मौसम होता है बारिश का मौसम और सर्दियों का मौसम। अब हमें कटिंग कैसी लेनी है? तो हमें कटिंग कुछ इस तरीके से लेनी है। कुछ ऊपर की तरफ से हमें तोड़ना होता है। कटिंग एकदम हेल्दी होनी चाहिए, उसमें किसी भी तरीके का कोई फंगस नहीं होना चाहिए। उसे कुछ इस तरीके से तोड़ना है और नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगा देना है। मैंने marigold के बहुत सारी कटिंग्स को लगाया था। marigold के कटिंग को लगाने के सिर्फ एक हफ्ते बाद ही मुझे ये देखने को मिला है। इसमें अब जड़ बनना शुरू हो चुका है। क्योंकि अब इसमें जड़ हमें दिखने लगा है तो अब हमें इसे बड़ा पॉट देना होगा। तो अब इसके लिए हमें सॉइल कैसे तैयार करना है, तो चलते हैं अब उसकी तरफ। हमें लेना है 50% गार्डन सॉइल, 20% वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद, 10% कोकोपीट, 10% बालू या रेत, एक चम्मच फंगिसाइड पाउडर, एक चम्मच सीवीड ग्रैनुअल्स, एक चम्मच एप्सम सॉल्ट, करीब एक चुटकी के बराबर पोटाश और दो चुटकी के बराबर N P K nineteen nineteen nineteen. ये केमिकल फर्टिलाइज़र है, अगर आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। एक मुट्ठी नीम खली पाउडर और अब इसे अच्छे से हमें मिला लेना है। मिलाने के बाद अपने पॉट में हमें इसे आधा भर लेना है, आपको जिसमें इसे रिपोर्ट करना है उसमें। उसके बाद अब अपने कटिंग को ध्यान से आराम से निकाल लेना है हमें। उसके रूट को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है। उसके रूट को थोड़ा सा भी नुकसान नहीं होना चाहिए, रूट टूटना नहीं चाहिए। एकदम ध्यान से आराम से उसे निकालेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं कितने अच्छे से हमारा रूट बन चुका है। और अब इसे हल्का हल्का ढीला कर लेंगे, सिर्फ ऊपर की तरफ से, नीचे से हमें उसे कुछ नहीं करना है। जैसे कि तैसा हमें उसे पॉट पर बैठा देना है। पॉट में बैठाने के बाद हमें पॉट को पूरे तरीके से भर देना है और फिर उसमें अच्छे से वाटरिंग कर देनी है। वाटरिंग तब तक करनी है जब तक उसके ड्रेनेज होल से पानी नीचे ना आ जाए। आपके पॉट में ड्रेनेज होल का होना बहुत ज़रूरी है। बस वाटरिंग जब तक नीचे से निकल जाए ड्रेनेज होल से, हमारा काम हो गया।
अब ये सर्दियों में हमें भरपूर फ्लावरिंग देगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। हर हर महादेव।